दोस्तों, मैं हूं दिनेश के चल हिंदी पे आपका स्वागत है। नेपाल के अंदर एक रानी पोखरी का एक साइट है, हेरिटेज साइट है जिसके अंदर एक टेंपल भी है और वो बाल गोपालेश्वर का टेंपल है। 2015 में जो भूकंप आया था, अर्थक्वेक आया था, उसके अंदर काठमांडू के और नेपाल के बाकी एरियाज में बहुत डैमेज हुआ था। बिल्डिंग्स को डैमेज हुआ था, टेम्पल्स को डैमेज हुआ था, जो हिस्टोरिक साइट्स हैं उनको डैमेज हुआ था। तो धीरे धीरे उनको अब ठीक किया जा रहा है। तो इन्हीं में से एक हिस्टोरिक है रानी पोखरी का जो एक साइट है, हिस्टोरिक साइट है। अब उसको ये उम्मीद जाग गई है कि उसका काम चल रहा है, ज़ोरों से चल रहा है और मई 2020 तक यानी कि और छः महीने तक ये काम ख़त्म हो जाएगा और वहाँ पे टूरिस्ट फिर से आके मंदिर में दर्शन कर पाएंगे, उस साइट के दर्शन कर पाएंगे। और वहाँ का काम इस टाइम थोड़ा डिले हुआ, लेकिन नेशनल रिकंस्ट्रक्शन अथॉरिटी जो है उनके पास ये सारा का सारा दारोमदार है कि वो उसको ठीक करें। हालांकि बीच में सुना है दो तीन साल काम डिले हो गया था, कुछ कन्फ्यूज़न था Kathmandu metropolitan city, department of archaeological और नेशनल रिकंस्ट्रक्शन अथॉरिटी के बीच में कन्फ्यूज़न था कि कौन काम करेगा। लेकिन अब ये डिसाइड हो चुका था कि एनआरए जो है, नेशनल रिकंस्ट्रक्शन अथॉरिटी जो है वो उस काम को करेगी और आ, उसका आ, महीने दर महीने उसका एक पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव सेट कर लिया गया है कि पूरा ठीक हो जाना चाहिए। कि अभी तक ट्वेंटी परसेंट जो टेम्पल का रिकंस्ट्रक्शन का काम है पूरा हो चुका है और बाकी काम भी धीरे धीरे पूरे हो रहे हैं। तो हेरिटेज जो एक्सपर्ट हैं नेपाल के रजुबन मननधार, उन्होंने कहा कि मई 2020 तक लोग वापस से रानी पोखरी की जो हेरिटेज साइट है, इंक्लूडिंग जो वहाँ पे बाल गोपालेश्वर का जो टेम्पल है, उसको वो देख पाएंगे और दोबारा से वहाँ जाके उनके दर्शन भी कर पाएंगे। अच्छी न्यूज़ है और नेपाल अच्छा काम कर रहा है और एक एक करके वो सारी चीज़ें जो डैमेज हुई थी भूकंप के अंदर वो ठीक भी हो रही हैं। तो ये एक छोटा सा कैप्सूल नेपाल की न्यूज़ पर। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए।